नमस्कार दोस्तों, मेरी स्क्रीन पर आपको एक हेडलाइन दिख रही है। यह आज के indianexpress की हेडलाइन है, इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी है। इस स्टोरी में क्या खुलासा किया गया है, और वो खुलासा जो Ayodhya से जुड़ा है, ram mandir के इलाके से जुड़ा है, उस Ayodhya से जिस Ayodhya में हजारों घर उजाड़े गए क्योंकि रामपथ बनाना था, Ayodhya का सौंदर्यीकरण करना था, इसलिए जंगल उजाड़े गए। बहुत सारे ऐसे लोगों को उनके घरों से चाहे अनचाहे बेदखल किया गया जो अपना घर नहीं छोड़ना चाहते थे। उनकी रोती बिलखती तस्वीरें भी हमने देखी जब उन्हें उनके घर से बेदखल किया गया या उनके घरों को तोड़ा गया। लेकिन उसी Ayodhya से दूसरी खबरें भी आती हैं जो indianexpress जैसे अखबार तो छापते हैं, वरना आप तक यह खबर पहुंचती भी नहीं कि उसी Ayodhya में ram mandir का जब से निर्माण होना शुरू हुआ या जब से सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया उसके बाद से लेकर अब तक कैसे हजारों लोगों ने जमीनें खरीदी हैं। ram mandir से 10 kilometre, 8 kilometre, 6 kilometre, 12 kilometre, 15 kilometre के किलोमीटर के दायरे में। और वो जमीनें खरीदने वाले वो लोग हैं जो नॉर्थ ईस्ट के किसी सूबे के डिप्टी सीएम हैं, उत्तर प्रदेश के पॉलिटिशियन हैं, विधायक हैं, पूर्व विधायक हैं, बड़े-बड़े नौकरशाह हैं, मुंबई के कोई उद्योगपति हैं, कोई अडानी से जुड़ा है, कोई लोढ़ा ग्रुप से जुड़ा है, कोई गलगोटिया यूनिवर्सिटी के मालिक का बेटा है। और ये इन सब लोगों ने जमीनें खरीदी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद। क्या मकसद है, क्यों खरीदी, इसके बारे में एक्सप्रेस में ऐसी कोई जानकारी नहीं है, लेकिन खरीदी तो बड़ी खबर तो जरूर है। ये लाभार्थी वर्ग है जिन्हें ram mandir पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद Ayodhya में जमीनों की कीमतें जो बढ़ी या बढ़ने की जो उम्मीद जगी और वो लगातार बढ़ेगी, उससे जिन्हें फायदा हुआ, जिन्होंने जमीनें खरीदी, उस लाभार्थी वर्ग की स्टोरी आज indianexpress में छपी है। हेडिंग है स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, Arunachal deputy CM to chief of UP special task force, Brijbhushan Brijbhushan's MP son to politicians across party lines, rush to ride Ayodhya boom. मतलब Ayodhya में जमीन खरीदने वालों में अरुणाचल के डिप्टी सीएम से लेकर यूपी के एसटीएफ के चीफ से लेकर बृजभूषण शरण सिंह, कुख्यात बाहुबली bjp नेता जिनका टिकट इस बार कट गया, लेकिन उनके बेटे करण भूषण को मिला भी और वो जीत भी गए। करण भूषण समेत कई पॉलिटिशियन अलग-अलग पार्टियों के, सपा के भी, बसपा के भी, bjp के भी, और बहुत सारे नौकरशाह जिन्होंने जमीनें खरीदी। यही हेडलाइन है। उसके नीचे है the indianexpress investigated over 2500 land registries. indianexpress ने 2500 जमीनों की रजिस्ट्री की जांच की, 2500 रजिस्ट्री।
अक्रॉस 25 विलेजेस, जो 25 गांवों में फैली हैं जमीनें, near the temple since SC's verdict two zero, SC's 2019 verdict, जो सुप्रीम कोर्ट के 2019 के फैसले के बाद खरीदी गई, क्योंकि 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने ram mandir निर्माण का फैसला दिया था, या उसके बाद से ram mandir, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद से ram mandir के निर्माण का रास्ता खुल गया था और आज मंदिर निर्माण हो चुका है, प्राण प्रतिष्ठा हो चुकी है, सब कुछ आप जानते हैं। एक्सप्रेस ने पाया कि found many purchases linked to politicians, senior officials, local leaders. और इस स्टोरी में जो कुछ है मैं बताना चाहता हूं, जैसा कि मैंने कहा ये लाभार्थी वर्ग के लोग हैं। इस खरीद बिक्री के पीछे कोई कहानी है ये हम कहना नहीं चाहते, और कुछ है तो हमें कोई जानकारी नहीं। मैं सिर्फ उतनी ही बात बता रहा हूं जितना indianexpress में छपा है, हूबहू उसका अनुवाद। लेकिन ये हम सब लोग जानते हैं कि ज़मीनें जब खरीदी और बेची जाती हैं तो जो सर्किल रेट होता है वो कागज़ पर होता है। आप भी अगर ज़मीन खरीदते होंगे, खरीदी होगी, आपने बेची होगी, तो आपको पता होगा कि उसमें ब्लैक एंड वाइट का बहुत काम होता है और बहुत लेन देन होता है। कई बार जो ज़मीन 1 करोड़ में सर्किल रेट के हिसाब से खरीदी जाती है, हो सकता है उस ज़मीन की खरीद बिक्री में 2 करोड़ का ट्रांजैक्शन हुआ हो, कुछ कैश और कुछ चेक से स्टाम्प ड्यूटी के तौर पर। तो ये सब होता है। इसमें किसमें क्या हुआ, किस ज़मीन में क्या हुआ, किसी को नहीं पता। लेकिन जो खरीदी गई जमीनें उसके बारे में यह जानकारी एक्सप्रेस ने छापी है। श्यामलाल यादव ने इस जानकारी को गौर से सुनिए। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद 15 किलोमीटर के दायरे में, जैसा कि मैंने कहा, जब से फैसला आया 2019 नवंबर से लेकर 2024 के मार्च तक जो जमीनें खरीदी गई उसमें खरीद बिक्री में 30% की बढ़ोतरी दर्ज की गई है बीते 5 सालों में। Ayodhya और आसपास के 25 गांव में जमीनें खरीदी गई। इसमें गोंडा और बस्ती जिले भी आते हैं, चूंकि सब Ayodhya से सटे हुए हैं। एक ग्राफिक्स भी छापा indianexpress ने कि कहां कहां ये ज़मीनें खरीदी गई हैं। उन इलाकों के नाम हैं जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, दुर्गागंज, महेशपुर, इब्राहिमपुर, लोलपुर, बरहाटा, माझा, ये सब इलाके हैं जहां ज़मीनें, बनबीरपुर, लखनऊ रोड, कोटसराय, ये, ये, ये वो सब इलाके हैं जहां ज़मीनें खरीदी। बहरहाल अब किन लोगों ने खरीदी, एक्सप्रेस ने जो छापा है, अरुणाचल के डिप्टी सीएम और bjp नेता, जो अरुणाचल के अभी डिप्टी सीएम है, दूसरी बार वहां डिप्टी सीएम बने, उनके बेटे ने 3.99 हेक्टेयर जमीन सितंबर 2022 से सितंबर 2023 के बीच 3 करोड़ 72 लाख में खरीदी। और ये जमीन ram mandir से 8 किलोमीटर दूर गोंडा जिले में, पड़ोसी जिले हैं गोंडा और बस्ती।
अप्रैल 2023 में इस जमीन का एक हिस्सा 0.768 हेक्टेयर अंठानवे लाख में बेच दिया गया। गौर से सुनते जाइए, बहुत सारे लोगों ने किया, जमीन खरीदी, कुछ टुकड़ा बेच दिया, कुछ रखा है, किसी ने पूरा बेच दिया, लेकिन एक्सप्रेस ने इन्वेस्टिगेट किया है खरीद बिक्री का। मुझे यह भी पता चला कि बहुत सारी ऐसी भी ज़मीनें होंगी जिसका एक तरह से स्टैब्लिश एक्सप्रेस के रिपोर्टर नहीं कर पाए होंगे कनेक्शन, या वो ज़मीन का जो खरीदार है उसका जो उसके पीछे अगर कोई है तो उससे उसका क्या रिश्ता है। बहरहाल उप मुख्यमंत्री के बेटे का कहना है कि हमने होटल बनाने के लिए ज़मीन खरीदी है ताकि पर्यटन का विकास हो सके। अरुणाचल से पर्यटन का विकास करने के लिए होटल के लिए ज़मीन खरीदी गई Ayodhya में। अब जैसा कि मैंने कहा 3.99 हेक्टेयर, जरा ये भी समझ लें कि हेक्टेयर, एक हेक्टेयर में कितना एकड़, कितना बीघा, कितना स्क्वायर मीटर, कितना स्क्वायर फीट होता है, ताकि समझने में आसानी हो। इसमें सारी जो आंकड़े हैं वो हेक्टेयर में ज़मीन की जो पैमाइश, एक हेक्टेयर यानी 2.471 एकड़, एक हेक्टेयर यानी 3.94954 बीघा। मैं इसको हेक्टेयर को बीघा एकड़ में कन्वर्ट कर रहा हूं। एक हेक्टेयर मतलब 10,000 स्क्वायर मीटर और एक हेक्टेयर मतलब एक लाख सात हजार छह सौ उनचालीस स्क्वायर फीट एक हेक्टेयर। तो इन्होंने खरीदी। उसके बाद कौन कौन लोग हैं, नाम को गौर से सुनते जाइए, बहुत सारे और नाम होंगे जिनके बारे में भी पता नहीं है। ये UP police STF chief additional DGP Amitabh Yash. Amitabh Yash की मां गीता सिंह ने गोंडा के महेशपुर और दुर्गागंज इलाके में, Ayodhya के यदुवंशपुर इलाके में, दुर्गागंज गोंडा का, Ayodhya के यदुवंशपुर इलाके में 9.955 हेक्टेयर कृषि योग्य जमीन खरीदी। अब इसको अगर मैं एकड़ में कन्वर्ट करेंगे तो अगर एक हेक्टेयर का अगर करीब करीब ढाई एकड़ होता है तो ये अगर 10 हेक्टेयर है तो मान लीजिए 24 एकड़ के आसपास होना चाहिए। इतनी जमीन खरीदी, बीघा होगा तो और ज्यादा होगा। फरवरी 2022 से फरवरी 2024 के बीच ये जमीनें करीब 4 करोड़ में खरीदी गई। अमिताभ यश की मां ने खरीदी। मंदिर से इन जमीनों की दूरी 8 से 13 किलोमीटर है। मैं हूबहू वही बता रहा हूं जो एक्सप्रेस में छपा है, हिंदी तर्जुमा मैंने किया है। इनमें से 0.505 हेक्टेयर जमीन 16 अगस्त 2023 को बीस लाख चालीस हजार में बेच दी गई। अमिताभ यश ने एक्सप्रेस के सवालों का जवाब नहीं दिया। एक्सप्रेस के रिपोर्टर या जो भी प्रोफेशनल ऐसे रिपोर्टर्स होते हैं, इन्वेस्टिगेटिव स्टोरीज जब होती है तो कोशिश होती है कि जिसके बारे में स्टोरी है उनकी ओपिनियन ली जाए। तो इन एक्सप्रेस के मुताबिक अमिताभ यश ने एक्सप्रेस के सवालों का जवाब नहीं दिया। यूपी के ही एक आईपीएस अधिकारी हैं संजीव गुप्ता, ऊंचे ओहदों पर ओहदे पर संजीव गुप्ता भी हैं। संजीव गुप्ता की पत्नी चेतना गुप्ता ने दो सौ तिरपन स्क्वायर मीटर आवासीय जमीन मंदिर से 14 किलोमीटर दूर बनवीरपुर इलाके में खरीदी। 5 अगस्त 2022 में यह जमीन पैंतीस लाख बानवे हजार में खरीदी गई। संजीव गुप्ता ने एक्सप्रेस को बताया कि जमीन अब बेच दी गई है। तो ये संजीव गुप्ता सीनियर आईपीएस अधिकारी यूपी के ही हैं। यूपी के शिक्षा विभाग में संयुक्त निदेशक रविंद्र कुमार पांडे और उनकी पत्नी ने एक हजार इक्यावन स्क्वायर मीटर आवासीय जमीन शहनवाजपुर माझा इलाके में खरीदी। मंदिर से सात किलोमीटर दूर ये जमीन चौंसठ लाख संतावन हजार में जून से अगस्त 2023 के बीच खरीदी गई। पांडे जी वैसे भ्रष्टाचार के मामले में फंसे हैं और सस्पेंड सस्पेंशन पर चल रहे हैं, निलंबित चल रहे हैं। उनकी पत्नी ममता बस्ती जिले की bjp के नेता हैं। Ayodhya में 2022 में खुले एक राम रामायण नाम के एक होटल की मालकिन एमडी हैं और ये ज़मीन रामायण होटल के बगल में ही है। अरविंद पांडे के मुताबिक जो एक्सप्रेस में है कि होटल के विस्तार के लिए ज़मीन खरीदी गई, लेकिन अधिकारी हैं, सस्पेंड हैं, करप्शन के मामले में फंसे हैं। यूपी के पूर्व डीजीपी यशपाल सिंह, गौर करने वाली ये भी बात है कि हर दौर के आ, मतलब bjp हो, सपा हो, बसपा हो, हर दौर के कुछ अधिकारी भी हैं और नेता भी हैं, अलग अलग दलों से जुड़े। यूपी के पूर्व डीजीपी यशपाल सिंह, यशपाल सिंह ने 0.427 हेक्टेयर एग्रीकल्चर लैंड और 132 132 स्क्वायर मीटर आवासीय लैंड, रेजिडेंशियल लैंड Ayodhya के बनबीरपुर इलाके में खरीदी। मंदिर से 14 किलोमीटर की दूरी पर यह जमीन दिसंबर 2020 से सितंबर 2023 के बीच तिहत्तर लाख में खरीदी गई। उनकी पत्नी गीता सिंह बलरामपुर से सपा की पूर्व विधायक है, तो यहाँ सपा की विधायक हैं, उन्होंने मतलब उनका भी रिश्ता है। खैर, नॉर्थ सेंट्रल रेलवे के सीनियर अधिकारी हैं अनुराग त्रिपाठी। अनुराग त्रिपाठी 2017 से 2023 तक सीबीएसई में सेक्रेटरी थे। अनुराग त्रिपाठी के पिता मदन मोहन त्रिपाठी ने 1.57 हेक्टेयर खेती योग्य जमीन और 640 स्क्वायर मीटर आवासीय जमीन Ayodhya के कोटसरा इलाके में खरीदी। मंदिर से करीब करीब 15 किलोमीटर दूरी पर यह जमीन 2.33 करोड़ में खरीदी गई, मतलब 2 करोड़ 33 लाख में खरीदी गई। मार्च 2023 में मदन मोहन त्रिपाठी ने विद्या गुरुकुलम ट्रस्ट के नाम से करार किया और 1.2324 हेक्टेयर जमीन 3.94 करोड़ यानी 3 करोड़ अंठानवे लाख में ट्रस्ट को ट्रांसफर कर दी। उस ट्रस्ट के सचिव भी मदन मोहन त्रिपाठी जी हैं। उनका कहना है इस स्कूल पर हम जमीन खरीदेंगे, वैसे जमीन का एक टुकड़ा उन्होंने किसी और संस्था को भी बेची है। यूपी के बस्ती जिले के bjp विधायक हैं अजय सिंह। अजय सिंह के भाई कृष्ण कुमार सिंह और उनके नेफ्यू हैं सिद्धार्थ कोई, उन्होंने मंदिर से करीब 8 किलोमीटर दूर गोंडा के महेशपुर इलाके में 0.455 हेक्टेयर जमीन खरीदी। ये जमीन Park View Flats Private Limited के नाम से खरीदी गई और विधायक महोदय का कहना है कि पार्क व्यू फ्लैट्स जो वाली जो कंपनी है उससे उनका लेना देना नहीं है।
अमेठी जिला पंचायत के राजेश अग्रहरी, राजेश मसाला के नाम से बहुत प्रसिद्ध हैं। जब मैं अमेठी गया था उनका नाम हर जगह चौक चौराहे पर उनका जिक्र होता था, उनका नाम सुना जाता है। स्मृति ईरानी के काफ़ी करीबी हैं और पर्दे के पीछे चुनाव प्रबंधन में राजेश मसाला, राजेश अग्रहरी की बहुत अहम भूमिका है और वो वहाँ अमेठी जिला पंचायत के चेयरमैन भी हैं। राजेश मसाला के अग्रहरी मसाला उद्योग ने मंदिर से 10 किलोमीटर की दूरी पर 0.79 हेक्टेयर जमीन जून 2023 में 8.35 करोड़ यानी 8 करोड़ 35 लाख में खरीदी। उनका कहना है तीर्थ यात्रियों को एकोमोडेट करने का इस्तेमाल इस जमीन में होगा, पता नहीं जो भी इस्तेमाल करेंगे। अलीगढ़ के एएसपी हैं पलास बंसल। पलास बंसल के पिता Devraj Bansal Indian forest service के रिटायर्ड अफसर हैं। उन्होंने किसी ईश्वर बंसल के साथ सत्रह सौ इक्यासी स्क्वायर मीटर आवासीय जमीन अप्रैल 2021 में सड़सठ लाख अड़सठ हजार में खरीदी। मंदिर से जमीन 15 किलोमीटर दूर है। पलास बंसल मई 2022 तक Ayodhya में पोस्टेड भी थे। देशराज बंसल इनका नाम है, देवराज नहीं, देशराज बंसल। ये Ayodhya में पोस्टेड भी थे। हालांकि उनका कहना है कि उनके पिता ने किसी दूर के रिश्तेदार के साथ मिलकर जमीन खरीदी, उनका इस जमीन से कोई लेना देना नहीं है। अमेठी, अमेठी के एसपी और आईपीएस अधिकारी अनूप कुमार सिंह के फादर इन लॉ ने, इन लॉज ने राम, रा, ram mandir से 9 किलोमीटर दूर गोंडा जिले में करीब 4 हेक्टेयर जमीन खरीदी। खेती योग्य जमीन करीब 20 लाख में खरीदी गई है। हालांकि अनूप कुमार सिंह का कहना है कि इस जमीन से उनका कोई लेना देना नहीं है। गोसाईगंज नगर पंचायत चेयरपर्सन विजय लक्ष्मी जायसवाल। विजय लक्ष्मी जायसवाल के रिश्तेदार मदन जायसवाल और उनके परिवार के सदस्यों ने ram mandir से करीब 8 किलोमीटर की दूरी पर 8.71 हेक्टेयर जमीन करीब 1.13 करोड़ में खरीदी। 8.7 हेक्टेयर अगर जमीन देखेंगे तो वॉल्यूम देखेंगे तो आठ दूनी सोलह, लगभग 20 एकड़ जमीन, 20 एकड़ जमीन खरीदी। ये विजय लक्ष्मी जायसवाल के रिश्तेदार हैं, उन्होंने खरीदी। उसी तरह से ब्रजभूषण शरण सिंह के बेटे हैं करण भूषण, उन्होंने, उनकी कंपनी है नंदिनी इंफ्रास्ट्रक्चर। इन, नंदिनी इंफ्रास्ट्रक्चर ने ram mandir से 8 किलोमीटर दूर गोंडा जिले के महेशपुर इलाके में 0.97 हेक्टेयर जमीन खरीदी। जनवरी 2023 में ये जमीन 1.15 करोड़ यानी 1 करोड़ 15 लाख में खरीदी गई। जुलाई 2023 में इस जमीन में से 637 स्क्वायर मीटर जमीन करीब 60 लाख में बेच दी गई। इसी तरह से bjp के पूर्व विधायक हैं चंद्र प्रकाश, चंद्र प्रकाश शुक्ला, सपा के पूर्व एमएलसी राकेश राणा, bjp के पूर्व एमएलसी श्याम नारायण सिंह और विनीत सिंह बीएसपी के थे पहले, अब जो bjp में। तो हाँ, बीएसपी के पूर्व एमएलसी श्याम नारायण सिंह और विनीत सिंह जो अभी bjp में। तो ऐसे बहुत सारे नाम हैं जिसमें अडानी ग्रुप भी है, जिसमें लोढ़ा ग्रुप भी है जिसमें गुलगट गलगोटिया जो कॉलेज हैं उसके जो मालिक हैं उनके बेटे डायरेक्टर ये ध्रुव गलगोटिया, उन्होंने भी ज़मीन खरीदी है। 3.34 स्क्वायर मीटर लैंड उन्होंने खरीदी है गोंडा मंदिर से 8 किलोमीटर दूर गोंडा के महेशपुर इलाके में दिसंबर में, जो लगभग 7 करोड़ में उन्होंने खरीदी है और रेजिडेंशियल लैंड। ऐसे बहुत सारे नाम, तीन चार नाम, पांच नाम और भी है। अब बात उठती है कि इस ज़मीन खरीदने का, चूंकि Ayodhya की ज़मीन की कीमतें बढ़ गई और कीमतें बढ़ने से इन सबको लगा होगा कि वहाँ कुछ भी करो, चाहे कारोबार करो, बिजनेस करो, स्कूल करो, खोलो, होटल खोलो, कुछ भी खोलो तो उसका फ़ायदा होगा, इसलिए ज़मीनें खरीदी गई। इस ज़मीन खरीदने में किसी तरह का कोई घोटाला है, कोई प्रोको है, कुछ है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ और ये कहने का आश, ये इस रिपोर्ट में भी ऐसा कुछ इशारा नहीं किया गया। बात सिर्फ इतनी है कि ज़मीन किन लोगों ने खरीदी, कौन लोग Ayodhya में उस विकास के लाभार्थी बने और कौन लोग वो थे जिन्हें Ayodhya में विकास के बाद या Ayodhya में राम सेतु के निर्माण की वजह से या Ayodhya के सौंदर्यीकरण की वजह से जिनकी मकानें, जिनकी दुकान वो सब ध्वस्त किए गए या एक्वायर किए गए, जबर जबरन अधिग्रहण किया गया और उन्हें छोड़ना पड़ा, जिनकी तस्वीरें आपने बार बार देखी। और उसी Ayodhya में फैजाबाद लोकसभा सीट में इस बार bjp को शिकस्त मिली। हम लोग कई बार उस पर बात कर चुके हैं। awadheshpasi जो आ, समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार थे वहां से जीते और एक बड़ा मामला ये था कि बहुत सारे लोग जिन्हें जबरन, जिनके आ, जो ज़मीन, मकान, दुकान जिनका एक्वायर किया गया, जिन्हें उस विकास की कीमत चुकानी पड़ी और वो दुखी, नाराज, परेशान लोगों की तस्वीरें देखी। अब बात आ रही है, एक्सप्रेस नहीं छापा है कि एक होता है कि जब आप कहीं लैंड की कीमत बढ़ती है तो सर्किल रेट बढ़ना चाहिए और सर्किल रेट बढ़ता है, बढ़ाया जाता है। एक प्रक्रिया है कि जिलाधिकारी और जो सरकार, सरकारी व्यवस्था जहां के तहत ये ज़मीनों के रेट, सर्किल रेट रिवाइज होते हैं। लेकिन इसी में जानकारी है कि सात साल से, हालांकि पचास ज़िले और होंगे, सात साल से यहाँ सर्किल रेट इस Ayodhya इलाके में सर्किल चौवन ज़िले वैसे हैं जहां सर्किल रेट नहीं बढ़े हैं और सर्किल रेट न बढ़ना, बढ़ने का फायदा भी इन्हें मिला है जिन्होंने ज़मीन खरीदी। अब उसको लेकर सवाल है क्यों नहीं बढ़े। अब उसको एक जनरलाइज किया जा सकता है और बहुत ज़िले हैं नहीं बढ़े, लेकिन और बहुत ज़िले और जहां सीधे पता चल गया कि फाइव स्टार होटल तक बन रहा है Ayodhya में, सरयू के किनारे आसपास जो विकास हो रहा है, क्योंकि सबको लग रहा है यहाँ लाखों लोग साल भर में आएंगे तो बहुत तरह के आ, की योजनाएं या बहुत तरह की परियोजनाएं सरकार की आ रही है, तो जाहिर है वहाँ ज़मीनों की कीमत बढ़ेगी और बहुत सारे लोग ज़मीनों की कीमत बढ़ने की उम्मीद में वहाँ इन्वेस्ट करेंगे या उसके बाद किसी तरह का धंधा करेंगे। तो सरकार का काम है कि ऐसे मामलों में ऐसी जगहों पर सर्किल रेट रिवाइज करे, लेकिन वहां सर्किल रेट रिवाइज नहीं हुआ। यह भी एक्सप्रेस ने अच्छा पाया। बहरहाल इस स्टोरी का मतलब और मकसद यही था कि समझिए कि ज़मीनें खरीदने वाले कौन लोग हैं और अधिग्रहण के शिकार या विकास के शिकार कौन लोग हैं। फिलहाल इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, फिर मुलाकात होगी। ऐसी खबरें एक्सप्रेस या हिंदू जैसे अखबार भी आज ये आज की तारीख में छापते हैं, किसी चैनल पर आप ये शायद देखेंगे भी नहीं। फिर मुलाकात होगी किसी और वीडियो में। नमस्कार।